Hello friends, welcome to our channel current affair updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने जो टॉपिक लेके आया हूं that is very important. Short form है इसका ASEAN, याद रखिएगा। फुल फॉर्म बताता हूं, ASEAN का फुल फॉर्म क्या है, that is association of South East Asian Nations. Okay, तो जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस हैं उनका एसोसिएशन का एक ब्लॉक है, उनका एक ग्रुप है जिसे हम ASEAN कहते हैं। ओके, तो चलिए इसके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले ये स्टैब्लिश कब हुआ? ये स्टैब्लिश हुआ 8 अगस्त 1967 में बैंकॉक थाईलैंड में स्टैब्लिश हुआ था। तो याद रखिए एट सॉरी एट अगस्त 1967 में स्टैब्लिश हुआ, तो 8 अगस्त को हम क्या बनाते हैं, ASEAN डे भी सेलिब्रेट किया जाता है। ओके, अब 8 अगस्त 1967 में ये स्टैब्लिश हुआ बैंकॉक में, मैंने आपको बताया थाईलैंड में, तो इसको बैंकॉक डिक्लेरेशन भी कहते हैं, या तो पूछा जाता है ASEAN declaration is also known as, तो रिमेंबर बैंकॉक डिक्लेरेशन। तो ये आपको कंफ्यूजन दूर रखनी है। इसका अगर मोटो की बात करें, आप सोचोगे इसका एम क्या है, उसको डिस्कस करेंगे, बट इसका मोटो है one vision one identity and one community की बात करता है ये। ओके, इसका हेडक्वार्टर जो है याद रखिएगा जकार्ता इंडोनेशिया में इसका हेडक्वार्टर है, तो ये भी आपको याद रखना है। अगर मैं आगे बात करूं, इसके मेंबर्स की बात करूं, टोटल इसमें 10 मेंबर्स हैं और इंडिया इसका मेंबर नहीं है। खास पॉइंट ये आपको जरूर याद रखना है। अब आप देख रहे हैं ये इंडिया के बगल में आप देखेंगे तो ये साउथ ईस्ट एशियन नेशंस आपको दिखेंगे, इन्हीं का ग्रुप है, ये आपको याद रखना है। जब ये ग्रुप बना था 1967 में, तब इसमें टोटल 5 मेंबर्स इसके फाउंडिंग मेंबर्स थे, बट एट प्रेजेंट में 10 मेंबर्स हो चुके हैं। तो फाउंडिंग मेंबर्स थे थाईलैंड, फिलीपींस, मलेशिया, सिंगापुर और इंडोनेशिया। ये 5 इसके क्या थे, फाउंडिंग मेंबर। उसके बाद 5 मेंबर्स में और ऐड होते हैं, जैसे ब्रुनई 1985 में ऐड होता है, वियतनाम 1995 में, लाओस और म्यांमार दोनों ही 1997 में, और लास्ट जो है कंबोडिया 1999 में। रिमेंबर, तो टोटल इसमें हो गए कितने, 10 मेंबर्स। तो इंडिया के याद रखिए साउथ ईस्ट एशियन नेशंस का ग्रुप है, इंडिया के बगल में ही है। इंडिया के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या सिग्निफिकेंस है, उसको भी डिस्कस करेंगे, बट याद रखना आपको 5 मेंबर्स हैं इसमें फाउंडिंग और फिर एट प्रेजेंट 10 मेंबर्स हैं। अब ASEAN के अगर बेसिक मैं पूछूं ASEAN होता क्या है, तो ऑफकोर्स ये एसोसिएशन है किसका, साउथ एशियन नेशंस का। रिमेंबर जो साउथ एशियन नेशंस है उनका एसोसिएशन है, एक तरीके से रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है जो स्टैब्लिश की गई है। क्यों बताऊं, ये सारी कंट्रीज थी कॉलोनीज थी, किसकी कॉलोनीज थी, ब्रिटेन की कॉलोनीज थी। ओके, तो याद रखिए ब्रिटेन की कॉलोनीज थी। जब कॉलोनाइजेशन खत्म हुआ, मतलब ये कॉलोनीज फ्री हुई, रिमेंबर, तो उनके बीच में कोई टेंशन्स ना हो, चाहे वो पॉलिटिकल हो, सोशल टेंशन्स हो, ये सब ना हो, इसको देखते हुए इस ग्रुप को बनाया गया था। रिमेंबर, मतलब इसका एम क्या था, to promote political and social stability हो, याद रखिएगा, क्योंकि टेंशन्स हो सकती हैं Asia Pacific post colonial states में। रिमेंबर, तो जो पोस्ट कॉलोनियल मतलब कॉलोनीज के बाद जब कॉलोनियल रूल खत्म हुआ, ओके, जब इंडिपेंडेंट हुई, तो उनके बीच में टेंशंस ना हो बिटवीन द नेशंस, उसको देखते हुए ASEAN के ग्रुप को फॉर्म किया गया था। ओके, ये आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, इसके ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो देखिए ऑब्जेक्टिव्स वही होंगे इन एरियाज में, साउथ ईस्ट एशियन नेशंस की बात कर रहा हूं मैं, तो यहाँ पर डेवलपमेंट की बात करेंगे, म्यूचुअल कॉपरेशन की बात करेंगे, वेलफेयर ऑफ द पीपल की बात करेंगे, सोशल, इकोनॉमिक, पॉलिटिकल, हर फील्ड में म्यूचुअल तरीके से वर्क करने की बात करेंगे। तो यही सब इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है। जैसे कि मैं लिखा भी है कि इकोनॉमिक ग्रोथ एक्सेलरेट करना है हमको, social progress, culture development, man to man contact बढ़े, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट बढ़े बिटवीन द कंट्रीज, ओके, जिससे कि पीसफुल कम्युनिटी डेवलप हो सके। क्या साउथ ईस्ट एशियन नेशन एक पीसफुल कम्युनिटी डेवलप हो सके। दूसरा आप देखिए रीजनल पीस होना चाहिए, स्टेबिलिटी होना चाहिए, है ना। कैसे कि जो भी रूल्स रेगुलेशंस होंगे, जो भी इंटरनेशनल याद रखिएगा प्रिंसिपल्स हैं, जैसे यूएन चार्टर जो हैं उनको फॉलो करना, तो एक तरीके से स्टेबिलिटी चाहते हैं, टेंशन नहीं चाहते हैं। ओके, नेक्स्ट देखा है कोलैबोरेट हो आपस में जो कंट्रीज हैं, याद रखिएगा उनके बीच में कोलैबोरेशन को प्रमोट करना, म्यूचुअल असिस्टेंस होना चाहिए एक दूसरे के बीच में, मतलब किसी को कोई दिक्कत है तो एक दूसरे की हेल्प करने की जरूरत होनी चाहिए बिटवीन द नेशंस, जो कॉमन इंटरेस्ट है उस पर वर्क करने की बात है, एग्रीमेंट साइन करें आपस में, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करें। ओके, रिमेंबर इकोनॉमिक इंटरेस्ट हो, चाहे वो सोशल इंटरेस्ट हो, कल्चरल हो, टेक्निकल हो, साइंटिफिक हो, एडमिनिस्ट्रेटिव फील्ड, किसी भी फील्ड से रिलेटेड अगर इंटरेस्ट हो बिटवीन द कंट्रीज को कोलैबोरेट करके, रिमेंबर, है ना, म्यूचुअल असिस्टेंस से उसको सॉल्व करने की कोशिश की जाएगी साउथ ईस्ट एशियन नेशंस के बीच में। ओके, फिर बोला गया है कि यहाँ पर एग्रीकल्चर हो, इंडस्ट्री फील्ड हो, ओके, इन, इनकी, इनकी बात की गई कि इनको इफेक्टिवली इनको यूटिलाइज करना है साउथ एशियन नेशंस में। ओके, प्लस ट्रेड को बढ़ाने की बात की गई है, ट्रांसपोर्टेशन कम्युनिकेशन को बढ़ाने की बात की, तभी तो ट्रेड डेवलप होगा, इससे क्या होगा, लिविंग स्टैंडर्ड जो लोगों का वो रेज अप होगा। तो ये सारे ऑब्जेक्टिव्स थे। इवन जो साउथ ईस्ट एशियन नेशन की याद रखिए जो कल्चर हेरिटेज है, स्टडीज है, उसको प्रमोट करने की बात करते हैं कि South East Asian, South East Asian nation की स्टडीज को प्रमोट किया जाए। ओके, प्लस देखा जाए तो जो अदर इंटरनेशनल ब्लॉक्स हैं उनके साथ एक अच्छे खासे कॉन्टैक्ट्स हो, रिमेंबर, तो ये जो एशियन है ये अदर ब्लॉक्स जो अदर ग्रुप्स हैं उनके साथ अच्छे क्लोज कॉन्टैक्ट रखता है, जो उनके लिए बेनिफिशियल हो, इनके लिए ज़्यादा एडवांटेज हो, तो उनसे क्लोज कॉन्टैक्ट्स हो, इंटरनेशनल और इंटरनेशनल और रीजनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ अच्छे कॉन्टैक्ट्स होते हैं। ओके, तो ये थे इनके बेसिक क्या, दैट इज ऑब्जेक्टिव। अगर मैं इंडिया के पर्सपेक्टिव से बात करूं, ठीक है, तो क्या ये इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है? बहुत इंपॉर्टेंट है। बट उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म क्या है एशियन का। इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म याद रखिए हर साल इनकी सबमिट होती है, ठीक है, और उसमें कोई ना कोई जहां सबमिट होती है वहां पर चेयरमैन अपॉइंट होते हैं, रिमेंबर। तो चेयरमैन ऑफ एशियन, वहीं पर आप देखेंगे सबमिट्स भी होती हैं, ओके, हर ईयरली सबमिट होती है। तो चेयरमैनशिप जो एशियन की है वो अल्फाबेटिकल ऑर्डर्स, याद रखिए जो टेन मेंबर्स हैं उनके अकॉर्डिंग हर साल कहीं ना कहीं पर होती रहती है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में मेंबर स्टेट्स में सबमिट होती है, वही चेयरमैन बनता है उस पर्टिकुलर सबमिट का, है ना। मैं लिखा भी है, देखिए जो सबमिट्स होती है यहाँ पर एक सुप्रीम पॉलिसी मेकिंग बॉडी है, यहाँ पर कंसेंसस के थ्रू आपस में याद एक कंसल्टेशन के थ्रू डिसाइड किया जाता है कि डिसीजंस लिए जाते हैं कि क्या हमको एग्रीमेंट्स करने हैं बिटवीन द नेशंस या विद द अदर कंट्रीज या विद द अदर ब्लॉक्स। तो ये सब asean summit में ये सब चीज़ें होती हैं। तो चेयरमैनशिप याद रखिएगा हर साल मैंने बताया आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर मूव करती, वहीं पर सबमिट्स देखी जाती है जहां पर सारे डिसीजंस लिए जाते हैं। ओके, इनका खुद का याद रखिए जो सबमिट्स हैं, सबसे पहली सबमिट अगर बात करूं एशियन की तो वो हुई थी इंडोनेशिया में 1976 में। ब्लॉक बनता है 1967 में, बट पहली सबमिट कब हो रही है 1976 में।
2021 में अक्टूबर में समिट हुई ब्रुनई में, तो अगली जो 2022 में समिट होने वाली वो मैं आपको बता दूं कंबोडिया में होने वाली है, और 2023 की समिट होने वाली है वापस इंडोनेशिया में। ओके, तो ये आपको याद रखना है, जो रिसेंट समिट्स होती है वो आपको याद रखना है, ठीक है। अब इंडिया, आप सोचोगे इंडिया सर क्यों इंपॉर्टेंट है, ये तो चलिए आपने साउथ ईस्ट एशियन नेशंस की बात करें तो अगर इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो इसकी टाइमलाइन आपको देखना पड़ेगा किस तरह। ग्रुप तो ठीक है नाइनटीन सिक्सटी सेवन, सिक्सटी सेवन में स्टैब्लिश हुआ, बट 1992 में देखिए इंडिया इसका क्या बनता है, asean का सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर बन जाता है। ओके, तो इंडिया देखा है तो नाइनटीन नाइनटी टू में इसका सेक्टोरल डायलॉग पार्टनर बनता है, और 2018 में इसको 25 साल भी हो जाते हैं क्योंकि 1992 में स्टैब्लिश हुआ था। तो 2018 में प्राइम मिनिस्टर मोदी इन सबको दिल्ली बुलाते हैं। ओके, और 25 ईयर्स का एक रिलेशनशिप, एक, अ, रिलेशनशिप और एक समिट होल्ड करते हैं दिल्ली में। ओके, तो आप देख सकते हैं, पिक्चर भी आपके सामने होगी। तो 25 ईयर्स हो गए, तो इंडिया एक सेक्टोरल इसका डायलॉग पार्टनर है। फिर इंडिया क्या करता है, asean के साथ इंडिया और asean की समिट्स होने लगती हैं, और ये स्टार्ट होती है 2002 से। India ASEAN began to hold annual summits. तो याद रखिए, इसलिए जब asean summit होते हैं प्राइम मिनिस्टर मोदी जाते हैं, और इंडिया asean की भी समिट होती है वहां पर। रिमेंबर 2009 में इंडिया ने asean के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन किया, जो कि याद रखिए गुड्स में साइन किया गया था। रिमेंबर, तो गुड्स में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी साइन कर रखा है इंडिया ने asean के साथ, तो ये भी एक अच्छी बात है। ओके, अगर ओवरऑल मैं सिग्निफिकेंस की बात करूं, क्यों इंपॉर्टेंट हमारे लिए asean इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर उस रीजन को आप देखिए तो ऑफकोर्स क्यों इंपॉर्टेंट है, पहले मैं चलिए पॉइंट्स डिस्कस करता हूं फिर बताता हूं। इंडिया को अपने क्लोज डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप asean के साथ रखने की जरूरत है, जिससे इंडिया को इकोनॉमिक बेनिफिट्स तो होंगे, प्लस प्लस साथ में सिक्योरिटी बेनिफिट्स भी मिलेंगे। Okay, economic of course trade बढ़ेगा आपके लिए, इंडिया जो इंडस्ट्रीज हैं, इंडिया में जो प्लेयर्स हैं उनको एक बड़ा मार्केट मिलेगा जो साउथ ईस्ट एशियन नेशंस हैं। इंडिया को भी याद रखिए जो प्रोडक्ट्स हैं जो साउथ ईस्ट एशियन में डेवलप हो रहे हैं उनका जो टेक्नोलॉजी है वो इंडिया को मिलेगी अगर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन होते हैं बिटवीन देम, है ना। गुड्स में ऑलरेडी साइन हो चुके हैं, सर्विसेज में साइन हो, तो ऑफकोर्स इकोनॉमिकली इंडिया को बहुत बेनिफिट है और सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से भी बेनिफिट है। आप देखिए asean की अगर आप पोजीशन देखिए, ओके, let us suppose ये इंडिया है, ये है asean के सारे ग्रुप्स, ओके, तो एक तरीके से सेंट्रल पोजीशन है, ठीक है, बिटवीन हुम इंडिया अगर मान लो पैसिफिक में अपना ट्रेड वगैरह करती है, और ट्रेड आपको पता है मैरीटाइम से होता है, ओके, तो याद है कि मैरीटाइम से अगर आप अपने गुड्स को वगैरह को भेज रहे हैं तो इनके साथ अच्छे रिलेशंस होंगे, तो आपको एक तरीके से ये भी है कि आपके जो गुड्स जा रहे हैं, ओके, उनको एक सिक्योरिटी मिलती है क्योंकि आपके इनके साथ रिलेशंस अच्छे हैं, रिमेंबर। तो सेंट्रलाइज पोजीशन है, ठीक है, इंडिया पैसिफिक के बीच में इसका बीच में इसकी लोकेशन है, तो वाइटल है इंडिया के लिए ट्रेड पर्सपेक्टिव से, क्योंकि आपको भी पता है ट्रेड मैरीटाइम पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट होता है। ओके, इंडिया अगर इसके साथ क्लोज रिलेशनशिप रखती है तो इंडिया का नॉर्थ ईस्ट ब्लॉक जो है वो भी डेवलप होगा। इंडिया की जो पॉलिसी है act east policy, okay, in of course act east policy भी बोलती है कि इंडिया को एशिया के साथ अच्छे रिलेशंस बनाने चाहिए। इंडिया एशिया के साथ रिलेशन अच्छे बनाएंगे, एग्रीमेंट साइन होंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा, तो ऑफकोर्स कनेक्टिविटी नॉर्थ ईस्ट से ही होगी, और नॉर्थ ईस्ट से कनेक्टिविटी होगी तो नॉर्थ ईस्ट आपका डेवलप हो जाएगा, remember. So act east policy का इंडिया का एक बहुत इंपॉर्टेंट पिलर है अगर आप एशिया के साथ अच्छे रिलेशंस रखते हो, ठीक है। एशियन नेशंस याद रखिए अगर आप उनके साथ अच्छे रिलेशंस हैं, सिग्निफिकेंट ये भी है कि चाइना को आप काउंटर कर सकते हैं, क्योंकि चाइना भी इस रीजन पे बहुत एक्टिव है। इंडिया को अगर अपनी एक्टिवनेस बढ़ानी है तो इंडिया को एशियन के साथ रिलेशंस अच्छे करने पड़ेंगे, जिससे कि चाइना को आप काउंटर कर सकते हो। रिमेंबर, ओके, चाइना की जो पॉलिसी है O B O R, one belt one road initiative, वो भी काउंटर होगी अगर आपके इंप्रूव्ड रिलेशन है एशियन के साथ। ओके, इंडिया देखिए फोर्थ लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर भी रहा है एशियन के साथ। अराउंड इंडिया का ओवरऑल ट्रेड जो है एशियन के साथ 10.6% भी है। तो इंडिया को ऑफकोर्स इकोनॉमिकली डिपेंडेंट है, तो हमको सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव से चाइना को काउंटर करने के लिए उससे रिलेशन अच्छे बनाने चाहिए। मैंने लिखी देखिए लिखा भी है, अगर आप एशिया नेशन के साथ कनेक्टिविटी अच्छी करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करते हैं, तो जब कनेक्टिविटी अच्छी होगी तो इंडिया का जो नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है वो अच्छा खासा डेवलप हो जाएगा। रिमेंबर जो नॉर्थ ईस्ट है, क्योंकि वो सेंटर में आ जाएगा ना, कनेक्टिविटी इंप्रूव करनी तो आपको जाना तो यहाँ पे इसी से पड़ेगा, तो नॉर्थ ईस्ट आपका डेवलप हो जाएगा। ओके, जहाँ और नॉर्थ ईस्ट में आपको इशूज पता है कितना इंसर्जेंसी के होते हैं, टेररिज्म के इशूज हो सकते हैं, टैक्स इविजन के इशूज होते हैं, ये सारे काउंटर हो जाएंगे अगर आपके वहाँ पर डेवलपमेंट आ जाती है, जॉब अपॉर्चुनिटीज आ जाती है, और नॉर्थ ईस्ट भी आपका एक डेवलप हो जाएगा। ओके, तो ये था पूरा एशियन का सिग्निफिकेंस इंडिया के पर्सपेक्टिव से। एशियन ब्लॉक भी मैंने आपको बताया, एशियन के इंडिया के पर्सपेक्टिव से टाइमलाइन भी मैंने आपको बताई। अगर आप मेरे कंप्लीट कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं, सबसे पहले तो Application डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेंशन कर रखी है। ऐप डाउनलोड करो, वहां पर आपको मेरे सारे courses, ancient, modern, geography, polity, history, सारे कोर्सेज अवेलेबल होंगे। प्लस अगर आपको मेरे नोट्स चाहिए तो उसके लिए भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक डाल रखा है, जहां पर आप मेरे नोट्स का Sample चेक कर सकते हो और नोट्स ऑर्डर कर सकते हो। कंप्लीट कोर्स अगर आप गाइडेंस के थ्रू पढ़ना चाहते हो तो एक बार ऐप को विजिट करो, वहां पर आपको हमारे सारे UPSC से लेके स्टेट सर्विसेज से लेके कोर्सेज अवेलेबल हो जाएंगे। प्लस रिमेंबर, आपको कोई डाउट क्वेरी है तो आप तो अभी भी कमेंट कर सकते हो, आप हमें कॉल भी कर सकते हो, नंबर नीचे मेंशन है। कोई डाउट क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करो। वीडियो अगर पसंद आया हो, ये मैंने बहुत बेसिक जल्दी से आपको समझा दिया हो एशियन, तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। कोई डाउट क्वेरी है तो आप हमको इन्फॉर्म कर सकते हैं। Thank you.